हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी। आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो दोस्तों, मैं आपके लिए आपके ardhvarshik परीक्षा 2022-23 का मैथ का एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन पेपर लेके आ चुका हूँ क्लास नाइन्थ के लिए। तो एग्जाम से पहले इसके सभी क्वेश्चनों को ज़रूर देख लें। सभी क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हैं दोस्तों, सभी के सॉल्यूशन हम करते हुए चलते हैं साथ के साथ। तो चलिए दोस्तों, और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। देखिए, इसमें पहला जो क्वेश्चन है आपका, किसी घन की कोर या भुजा ए है तो उसका वक्र पृष्ठीय या संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होगा। तो क्या होता है, छः गुणा भुजा का स्क्वायर होता है, तो सिक्स ए स्क्वायर हो जाएगा क्योंकि भुजा क्या है, ए है। नेक्स्ट है आपका, किसी बिंदु पी की निर्देशांक दे रखे हैं तो बिंदु पी की वाई अक्ष से दूरी, जैसे ये एक्स और वाई हो गए तो माइनस दो कॉमा पाँच लगभग, जैसे ये माइनस दो इधर होगा और पाँच ऊपर होगा तो लगभग यहाँ होगा, तो वाई अक्ष ये है तो इससे लंबवत दूरी क्या होगी, पाँच ही हो जाएगी, क्योंकि जो निर्देशांक है माइनस दो कॉमा पाँच है तो वाई का मान क्या है, पाँच है, सॉरी क्या हो जाएगा, लंबवत दूरी क्या हो जाएगी, दो हो जाएगी, क्या हो जाएगी, दो, दो मात्रक हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट है आपका, संलग्न चित्र में ए बी सी है जिसमें बी सी बिंदु को आगे बढ़ाया गया है और ए बी सी का मान ज्ञात करना है। तो देखिए, हम जानते हैं त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 होता है और ये सरल रेखा का कोण एक, एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी होता है, सरल रेखा पर बना कोण ये 135 है, तो 180 में से 35 घटाएंगे तो कितने बचेंगे दोस्तों, 135 घटाएंगे तो 5, आठ में से सात में से तीन जाएंगे तो चार, तो 45 डिग्री बच गया ये, तो ये 45 है और ये 60 है, तो कितने हो गए दोस्तों, 105 हो गए। तो कितना कोण हो जाएगा ये, 75 डिग्री का हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर तीसरा यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका, देखिए बहुलक ज्ञात करना है तो सबसे ज़्यादा जो संख्या आती है बहु वही क्या होता है, बहुलक होता है। तेरह तेरह, देखिए तेरह चौदह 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 आ रहा है ज़्यादा बार, तीन बार आ रहा है, तो चौदह इसका राइट आंसर हो जाएगा। सोलह सोलह सोलह, ये कितनी बार है देखिए, सोलह, एक दो, एक दो तीन, दो बार, तो इसका चौदह ही आऊगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें संलग्न आकृति, इसमें देखिए पी ओ आर है तो पी क्यू आर ज्ञात कीजिए। तो देखिए पी क्यू आर ये वाला ज्ञात करना है, तो इसमें एक थ्योरम काम करती है दोस्तों कि देखिए ये जीवा हो गई, तो जीवा के, जीवा की जो शीर्ष होते हैं, जीवा के जो बाह्य बिंदु होते हैं, उनसे केंद्र पर बनाया गया कोण, बनाया गया कोण क्या होता है दोस्तों, वृत्त के किसी भी बिंदु से बनाए गए कोण से क्या होता है, ये कोण क्या होता है, आधा होता है। ये क्या होता है, जो कि एक मिनट यहाँ से देखिए ये खींचेंगे तो ये कितना हो जाएगा, इसमें ये साठ है तो ये चक्रीय चतुर्भुज है वृत्त पर बना, तो कितना हो जाएगा ये एक सौ बीस हो जाएगा। कितना हो जाएगा, एक सौ बीस, इसमें ऑप्शन में है एक सौ बीस, इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है एक सौ पच्चीस की घात माइनस दो बटे तीन है, तो एक सौ पच्चीस को हम क्या लिख सकते हैं, पाँच की घात पचम पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, पाँच की घात पाँच लिख सकते हैं, और बटे में क्या है माइनस दो बटे तीन है, पाँच की घात तीन, ये पाँच की घात तीन है तो तीन से तीन कट जाएगा, तो ये क्या हो गया पाँच की घात माइनस दो, ये क्या है माइनस में है तो इसका मतलब क्या हो गया ये बटे में चले जाएगा, पाँच की घात दो हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा एक बटे पच्चीस हो जाएगा। क्या हो जाएगा एक बटे पच्चीस। नेक्स्ट है आपका देखिए ये क्वेश्चन है आपका सौ एक्स स्क्वायर, इसके गुणनखंड करने हैं। अब देखिए सौ को मैं दस दस लिख सकता हूँ और एक्स लिख सकता हूँ और इसका होल स्क्वायर कर सकता हूँ, ऐसे ही नौ वाई का होल स्क्वायर कर सकता हूँ। तो ये A square minus B square हो गया, तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ दस एक्स दस एक्स प्लस नौ वाई और दस एक्स माइनस नौ वाई, तो ऐसे ये क्या हो गए इसके गुणनखंड हो गए। नेक्स्ट है आपका देखिए एक्स समांतर माध्य दस है तो अज्ञात एक्स का मान क्या होगा। तो समांतर माध्य का फॉर्मूला होता है योग राशियों का योग बटे राशियों की संख्या। अब देखिए माध्य दस दे रखा है और योग कर लेते हैं, बारह और दस बाईस और पंद्रह कितने हो गए बाईस और दस बत्तीस, बत्तीस और आठ, बत्तीस और आठ चालीस, चालीस और सात सैंतालीस, तो ये सैंतालीस और प्लस में एक्स है, बटे में कितनी संख्या है एक दो तीन चार पाँच है, तो पाँच। अब वज्र गुणा करेंगे तो ये पचास हो जाएगा, तो पचास में से सैंतालीस घटाएंगे तो तीन बचेगा, तो एक्स का मान क्या आ जाएगा तीन आ जाएगा। नेक्स्ट है स्केल और प्रकार की सहायता से आपको पैंतालीस डिग्री का कोण बनाना है, तो कैसे बनाएंगे देखिए एक सरल रेखा खींचेंगे और इसके एक बिंदु से क्या है चाप लेंगे और एक सौ अस्सी डिग्री का चाप काटेंगे, फिर पहला जो चाप कटेगा वो साठ का होगा, दूसरा एक सौ बीस का, फिर ऊपर काटेंगे तो नब्बे का हो जाएगा, इसको मिला देंगे। अब इसका अर्धक कर लेंगे तो ऐसे ही एक चाप कटेगा तो ये इसको मिलाएंगे तो पैंतालीस का हो जाएगा। नेक्स्ट है उस गोले का व्यास ज्ञात कीजिए जिसका वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल ये है। तो गोले का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है दोस्तों, गोले का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है four pi R square, four pi R square होता है और ये एक सौ चौवन है, तो इसको काट इसको काटेंगे तो चार से चार तीन बारह <clears throat> तीन, इसको और बाईस बटे सात भी रख देंगे, तो इसको सॉल्व करना पड़ेगा, चार गुणा बाईस बटे सात गुणा आर स्क्वायर बराबर एक सौ चौवन, तो ग्यारह से काट दो, ग्यारह एकम ग्यारह दूना बाईस और ग्यारह एकम ग्यारह, कितने बचे चार, ग्यारह चक चौवालीस, और ये दो और दो कितना हो जाए, दो से कटेगा सात बार कट जाएगा ये, तो ये नहीं कटेगा, तो कितना हो जाएगा चार दूनी आठ और चार दूनी आठ हो जाएगा, और ये क्या है दोस्तों यहाँ पे सात है, तो इसका वज्र गुणा कर लेंगे तो सत्तू सत्तू उनचास हो जाएगा बटे आठ, तो आर स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा उनचास बटे उनचास बटे क्या हो जाएगा ये चार है, ये क्या है ये चार है, ये दो से काट दिया यहाँ पे तो क्या हो जाएगा चार, तो क्या आ जाएगा इसका रूट लेंगे तो आर स्क्वायर है, रूट में आ जाएगा तो ये क्या आ जाएगा सात बटे दो, तो व्यास कितना आ गया सात बटे दो आ गया। नेक्स्ट है ए प्लस बी का मान और A square A plus A square plus B square ये दे रखा है, तो A cube plus B cube क्या होगा, तो इससे सॉल्व कर लेंगे, ए और बी के मान आ जाएंगे। जैसे ही हम इसको क्या है ये अट्ठावन, इसको ए को बी में कन्वर्ट कर दीजिए, इसको द्विघात समीकरण बना दीजिए। जैसे ही उसमें ए और बी के मान आएंगे तो इसमें रख देंगे। जैसे ए प्लस बी बराबर दस है तो हम क्या करेंगे यहाँ से ए का मान निकालेंगे दस माइनस बी। अब यहाँ पे ए का मान दस माइनस बी रख देंगे तो एच जैसे ए की जगह क्या कर देंगे दस माइनस बी का होल स्क्वायर हो जाएगा प्लस बी स्क्वायर बराबर अट्ठावन। तो ए इसको खोले खोलेंगे A plus A minus B के होल स्क्वायर से तो एक द्विघात समीकरण बन जाएगा और उससे ए और बी के मान आ जाएंगे तो क्यूब कर देंगे, दोनों का आंसर आ जाएगा। आरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए, माध्यिका ज्ञात कीजिए। तो आरोही क्रम में ज्ञात कर लीजिए पहले। तो देखिए यहाँ पे ये सबसे पहले सबसे छोटी संख्या कौन सी है, अभी हमें x और y का मान नहीं पता है तो x का हमें पता नहीं है तो ये इसको हम लास्ट में रखेंगे। तो क्या हो जाएगा देखिए ग्यारह बारह चौदह, आरोही क्रम में व्यवस्थित, ये इसने पहले ही बोल दिया है आरोही क्रम में है, हाँ ये अच्छा है, आरोही क्रम में पहले से ही हैं। तो हमें क्या करना है, इनको गिन लो, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस है। जब सब सम संख्या होती है तब जो माध्यिका का फॉर्मूला होता है एन बटे दो वा पद प्लस एन बटे दो प्लस वनवा पद और पूरे के बटे दो। तो एन बटे दो मतलब दस का आधा पाँचवा पद और एन बटे दो मतलब पाँच और एक छठवां पद। तो पहला दूसरा तीसरा चौथा पांचवा ये रहा और छठवा ये रहा। तो इनको जोड़ दीजिए x plus दो प्लस एक्स प्लस चार, तो ये हो जाएगा दो एक्स प्लस छः। तो दो एक्स प्लस छः बटे कितना हो जाएगा बटे दो, और माध्य का इसने बीस दे रखी है तो वज्र गुणा करेंगे तो ये चालीस हो जाएगा। तो दो दो एक्स बराबर क्या आ जाएगा चालीस माइनस छः, तो एक्स बराबर कितना आ जाएगा ये हो जाएगा चवालीस बटे दो बराबर बाईस। तो एक्स का मान क्या आ जाएगा बाईस। एक मदारी टोपी शंकुआकार है, तो मदारी की टोपी शंकुआकार है, इसकी त्रिज्या सात सेंटीमीटर है, ऊंचाई ये दे रखी है, तो कितना मीटर लगेगा। तो इसके दोस्तों किसमें कितना मीटर लगेगा, ये नहीं लगेगा इसका, तो पाई आर एल मीटर लगेगा। क्या लगेगा, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल ही लगेगा। क्या लगेगा, पाई आर एल। इसमें देखिए ऊंचाई दे रखी है, तिर्यक ऊंचाई नहीं दे रखी है, तो हम आर और एच, तिर्यक ऊंचाई का फॉर्मूला होता है R square plus H square, तो इसका वर्ग और इसका वर्ग, चौबीस का वर्ग पाँच सौ छिहत्तर और उनचास का वर्ग उन छः सात का उनचास, तो छः सौ पच्चीस, छः सौ पच्चीस हो जाएगा। इसका मतलब छः सौ पच्चीस का वर्ग पच्चीस, तो एल का मान पच्चीस आ जाएगा। इसका मतलब क्या हो गया, पाई फिर मान रख देंगे बाईस बटे सात गुणा सात गुणा पच्चीस, तो सात से सात कट जाएगा और बाईस गुणा पच्चीस, पच्चीस दूनी पचास की जीरो हासिल लगी पाँच, पच्चीस दूनी पचास और पाँच पचपन, पाँच सौ पचास आ जाएगा इसका सेंटीमीटर स्क्वायर। एक त्रिभुजाकार प्लॉट के अनुपात दे रखे हैं, यदि इसका परिमाप ये है तो प्लॉट का क्षेत्रफल क्या होगा। तो ये त्रिभुजाकार प्लॉट है ये, तो परिमाप का फॉर्मूला लगा देंगे। ये त्रिभुजाकार है ये, तो त्रिभुज का जो परिमाप होता है वो क्या होता है, एस बराबर एस बराबर एल प्लस, तो ये देखिए ये अनुपात है, इसमें एक्स का गुणा करना पड़ेगा, तो तीन एक्स प्लस पाँच एक्स प्लस सात एक्स बटे दो बराबर एस, ये अर्ध परिमाप होता है जो कि तीन सौ दे रखा है, तो ऐसे सॉल्व हो जाएगा। नेक्स्ट है ये ए बी समांतर सी डी ये दे रखा है, तो इसमें क्या है, एक्स और वाई के मान ज्ञात करने हैं। तो देखिए ये समांतर हैं तो ये जेड की आकृति बन रही है, तो ये पचास है तो ये भी पचास हो जाएगा, एक्स का मान पचास आ गया। और देखिए यहाँ पे ये एक सौ सत्ताईस है, तो ये बच्चा कुचा एक सौ अस्सी में से घट जाएंगे, तो जो आएगा वो ये वो आए जो ये हो जाएगा, और ये पचास है और ये इसका मान आ जाएगा, तो ये बीच वाला बाई भी निकल जाएगा। नेक्स्ट है देखिए ये है आपका ये गुणनखंड ज्ञात की, गुणनखंड ज्ञात करने हैं इसके, तो गुणनखंड आपको क्या करना है, हो जाएंगे ये A cube minus B cube, तो इसमें से कॉमन लेके हो जाएंगे। नेक्स्ट है एक पानी की टंकी छः मीटर लंबी पाँच मीटर चौड़ी और इतनी गहरी है, तो कितने मीटर पानी आएगा। तो पानी की टंकी क्या है, बेलनाकार होती है, तो बेलन का आयतन क्या हो जाएगा, बेलन का आयतन होता है pi R square H, pi R square H, तो इसमें मान रख देंगे तो इसका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट है आपका देखिए एक इसके मान बहुपद, तो गुणनखंड गुणनखंड दे रखा है एक्स बराबर एक, यहाँ से मान निकाल लेंगे, तो इसका देखिए ए का मान आ जाएगा बराबर जीरो रख के एक्स का मान एक रखते जाइए, तो ये ए स्क्वायर, ये चार ए और ये क्या हो जाएगा प्लस चार ए, चार ए प्लस चार ये कट जाएगा और ये क्या हो जाएगा माइनस एक, तो ए स्क्वायर बराबर इधर लेके आएंगे तो प्लस एक, तो ए बराबर प्लस माइनस एक आ जाएगा। नेक्स्ट है सभी हल कीजिए, तो ए बी सी की रचना करनी है। अब देखिए मैं स्क्रॉल कर रहा हूँ, इसको देख लीजिए जल्दी जल्दी से। किसी वृत्त की दो समांतर जीवाएँ दे रखी हैं, तो आपको दो समांतर जीवाएँ दे रखी हैं छः और आठ, छोटा जीवा वृत्त की चार सेमी सेंटीमीटर दूर है तो दूसरी केंद्र की दूरी ज्ञात करनी है। हो जाएगा, ये सरल है। ये भी देखिए, ये सभी आपके लिए क्वेश्चन है। ये हर का परिमेयकरण करना है तो चिन्ह बदल के आप इसका परिमेयकरण कर सकते हैं। इसके बाद ए बी सी है, ये त्रिभुज रचना करनी है इसकी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये सभी हल करने हैं। किसी समलंब चतुर्भुज की असमांतर भुजाएं समान हैं तो सिद्ध करना है ये चक्रीय चतुर्भुज होगा। चक्रीय चतुर्भुज की परिभाषा ये होती है कि इसके आमने सामने के जो कोण होते हैं वो क्या होते हैं, संपूरक होते हैं। मतलब क्या होते हैं, इन दोनों का योग क्या होता है, संपूरक होता है। ये आपको सिद्ध सिद्ध हो जाएगा तो ये फिर मैं सिद्ध हो जाएगी। लकड़ी के खोखले पाइप है या फिर अथवा में ये कर सकते हैं। इसके बाद देखिए ये आपके क्वेश्चन यहाँ पे समाप्त हो चुके हैं। तो thank you.